ब्रिटिश रिकॉर्ड तोड़ने वाली दिग्गज कंपनी एड चाइना ने 118.964 किमी घंटा 73.921 मील प्रति घंटे की रफ्तार से झूलते हुए सबसे तेज Electricicecreamvan के लिए एक और गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड का खिताब तोड़ा है। एड ने 2018 में वेन को वापस विद्युतीकृत करने के लिए अपने जादू को काम करना शुरू कर दिया, जो मूल रूप से मर्सिडीज स्प्रिंटर डीजल इंजन पर चलता था। दो साल के संशोधनों और कोरोना वायरस की चुनौतियों के बावजूद उन्होंने मार्च 2020 में रिकॉर्ड तोड़ दिया। रिकॉर्ड को यॉर्कशायर, यूके के एल्विंगटन एयरफील्ड में मापा गया था और उन्होंने जो गति हासिल की थी, अगर वह एक मोटरवे पर थे, तो एड को एक तेज टिकट दिया गया था। यह परियोजना एड के लिए रिकॉर्ड तोड़ने के बारे में कभी नहीं थी, इसका पर्यावरणीय महत्व भी था। जब उन्हें पता चला कि कुछ विषैले उत्सर्जन के कारण लंदन के कुछ शहरों में ईव आइसक्रीम वैन पर प्रतिबंध लगाया जा रहा है, तो एड ने आइसक्रीम वैन के लिए एक विशेष इंजन रूपांतरण किट बनाने का फैसला किया ताकि वे डीजल के बजाय बिजली से चल सकें। वह इसे विश्व स्तर पर भविष्य के प्रूफिंग आइसक्रीम वैन को समर टाइम के प्रमुख भाग के रूप में रोल करने की उम्मीद करते हैं। यह उनका सातवां गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड शीर्षक है, जो तेज गति से चलने वाले वाहनों के आसपास केंद्रित है, जिसमें सबसे तेज कार्यालय भी शामिल है, जिसे उन्होंने 2006 में वापस सेट किया था। यह 140 किमी घंटा 87 मील प्रति घंटे की गति से यात्रा करता है, अगर आप सोच रहे थे। एडर के पास अब अपनी जगहें हैं, जो सबसे तेज मोटराइज्ड शॉपिंग ट्रॉली का रिकॉर्ड तोड़ते हुए वर्तमान में 70.4 मील प्रति घंटे पर है। एडर का लक्ष्य अपने नए ब्रेकिंग स्ट्रीक को जीवित रखने के लिए अपने नए इलेक्ट्रिक ड्राइवर ट्रेन का उपयोग करके इसे सड़क कानूनी बनाना है। सितंबर के बाद से उपलब्ध पुस्तक के 2021 संस्करण में एडड का नवीनतम गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स शीर्षक हजारों लोगों के साथ होगा। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा? कृपया लाइक, share, comment और सब्सक्राइब करें।